जय हिंद दोस्तों। तो आज की इस वीडियो के अंदर हम बिटकॉइन के बारे में बात करेंगे, प्लस यहाँ पर इथेरियम के बारे में बात करेंगे। साथ ही साथ यहाँ पर हम बात करने वाले कि आप Future Trade करते हो तो किस तरीके से Profit Book किया जाए उसके बारे में भी थोड़ी चर्चाएँ करेंगे। और काफ़ी सारे जो इवेंट है जो आप ट्रेडिंग करके इवेंट के अंदर पार्टिसिपेट करके साइड में थोड़ा और ज़्यादा अर्निंग कर सकते हो, ऐसे इवेंट भी इस वीडियो के अंदर देखने वाले हैं। तो अभी फिलहाल आपके सामने जो दिख रहा है हमारा Telegram अकाउंट है Online Crypto School। यहाँ पर देखो हम हर दिन न्यूज़ डालते हैं, प्लस जितने भी वीडियो पब्लिश होते हैं सभी के सभी लिंक यहाँ पर डालते हैं, क्योंकि हमारा काम डेली पाँच से छः वीडियो अपलोड करना है तो सभी का नोटिफिकेशन नहीं जाता है। तो Telegram के अंदर आप रहिए, क्योंकि हम ट्विटर स्पेस भी करते हैं Future Trade related, spot trade related, तो इसके अंदर रहिए ताकि आपके पास न्यूज़ तुरंत पहुँच जाए। जैसे लास्ट में कल यहाँ पर बिटकॉइन 20,925 डॉलर चल रहा था, तब यहाँ पर एक हमने ट्रेड दिया था कि भाई एसएल के साथ शॉर्ट करना चाहिए थ्री एक्स का लेवरेज लेके। देखो साथ ही साथ मैं भी ट्रेड लेता हूँ, मैं बताता हूँ और साथ ही साथ मैं भी ट्रेड लेता हूँ। यहाँ पर हमने एसएल बताया था 21,500 डॉलर के आसपास आपको एसएल लेना है और टारगेट यहाँ पर 20,000 डॉलर तक हमने दिए हैं। उसके बाद वही एनालिसिस का वीडियो यहाँ पर हमने डाला है कि भाई इसमें हमने एनालिसिस वगैरह किया है। फिर यहाँ पर हम आगे देखते कि आगे क्या हुआ, यहाँ पर आगे आगे नीचे हम फटाफट स्क्रॉल कर लेते। फिर यहाँ पर हमने डोज कॉइन के लिए आज ही दिया है ट्रेड 0.08 डॉलर के आसपास। देखो एग्जैक्टली ये वाला स्क्रीनशॉट खींच के यहाँ पर डाला और डोज कॉइन का ट्रेड वो हमने शेयर कर दिया था। फिलहाल देखो टारगेट भी दिया है। अब ऐसा नहीं है हमारे कहने से सब कुछ हुआ है, यहाँ पर मैं सपोर्ट रेजिस्टेंस आरएसआई वगैरह सब कुछ देखने के बाद वो मैं यहाँ पर शेयर कर देता हूँ आपको, आपके लिए स्पेशली। फिलहाल यहाँ पर उसके बाद मैंने वीडियो भी डाला था कि डोज कॉइन क्यों गिर सकता है, उसके बारे में भी तुरंत बातें हो गई थी। और फिलहाल देखो यहाँ पर मैंने प्रॉफिट भी शेयर कर दिया कि भाई मैंने भी बिटकॉइन के अंदर यहाँ पर ट्रेड लिया है और फाइव एक्स का लेवरेज लेके पाँच परसेंट का प्रॉफिट चल रहा है। जैसे कि ट्वेंटी थाउजेंड एट हंड्रेड मैंने तो आपको ट्रेड दिया था ट्वेंटी थाउजेंड नाइन हंड्रेड, तकरीबन पाँच सौ डॉलर के आसपास डंप लगा, तो अच्छा खासा प्रॉफिट आपका हो गया होगा। मतलब जो बोला वही यहाँ पर हुआ, बट क्रेडिट नहीं लेना चाहते, बस लर्निंग करो और अर्निंग करो और Telegram को ज्वाइन करके रखो। अब यहाँ पर हम देखते हैं कि हमारा डोज कॉइन के अंदर भी एंट्री है, वहाँ पर क्या चल रहा है, उसके बाद थोड़ा बिटकॉइन के अंदर एनालिसिस करेंगे। फिलहाल यहाँ पर मैंने डोज कॉइन का जो ट्रेड लिया है वो Bitmart एक्सचेंज के अंदर लिया है, क्योंकि यहाँ पर बड़े-बड़े इवेंट है और फीस में भी कोई प्रॉब्लम नहीं। यहाँ पर भी आप ट्रेडिंग करते हो तो अच्छे खासे Bonus मिल जाते हैं। लास्ट में इवेंट के बारे में बात करेंगे। फिलहाल जो ट्रेड मैंने जो दिया था वही ट्रेड मैंने यहाँ पर लिया है। जैसे यहाँ पर फ्यूचर्स पर यहाँ पर हम क्लिक करेंगे और नीचे स्क्रॉल करेंगे कि भाई डोज कॉइन के अंदर कितना प्रॉफिट फिलहाल चल रहा है, तो बारह परसेंट, साढ़े बारह परसेंट के आसपास ट्रेड यहाँ पर मेरा चल रहा है। एंट्री देखो जीरो पॉइंट जीरो सेवेंटी सेवन, मैंने तो काफ़ी पहले ले लिया था, उसके बाद मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया था, जीरो पॉइंट जीरो एट डॉलर पे आपको दिया था, तो तकरीबन अच्छा खासा प्रॉफिट चल रहा होगा। तो एक बार के लिए यहाँ पर आप प्रॉफिट बुकिंग के लिए भी सोच सकते हो। अब यहाँ पर एक बात और कर देते हैं बिटकॉइन एनालिसिस करने से पहले कि Future Trading के अंदर प्रॉफिट कैसे बुक होता है।
कि भाई मान लो आपका प्रॉफिट यहाँ पर चल रहा है Bitmart एक्सचेंज के अंदर, Bitmart एक्सचेंज के अंदर आपका प्रॉफिट ग्यारह परसेंट बारह परसेंट चल रहा है और आपका लेवरेज काफ़ी कम है और आपको डर लग रहा है कि कहीं मैं लॉस में ना चला जाऊँ, तो आपको एक टारगेट फिक्स करना है। जैसे यहाँ पर इसका चार्ट है, मैं आपको बताऊँ कि यहाँ पर इसका चार्ट है, चार्ट को यहाँ पर ओपन करना है कि भाई अब यहाँ पर आपको एक ध्यान से एक चीज़ देखना है कि भाई मेरा प्रॉफिट बारह परसेंट के आसपास चल रहा है, अब मैं प्रॉफिट कहाँ पर बुक करूँ। तो फिलहाल आपको एक टारगेट देखना है कि ये वाला जो डोज कॉइन जब zero point zero seventy six dollar से ऊपर जाना स्टार्ट करे तो मैं वहाँ पर Profit Book कर दूंगा। एक दिमाग में टारगेट फिक्स कर लेना है, तभी आप Profit Book कर पाओगे। या तो यहाँ पर आपको स्टॉप लॉस लगा देना है कि इसके ऊपर गया तो मैं मेरा प्रॉफिट है बुक कर लूँगा। अब कैसे यहाँ पर स्टॉप लॉस लगाया जाए, तो यहाँ पर हम नीचे स्क्रॉल करके देखेंगे, देखो वापस से साढ़े बारह परसेंट प्रॉफिट होना स्टार्ट हो गया है। तो यहाँ पर आपको T P N S L पर आपको इजीली क्लिक करना है। तो देखो यहाँ पर T P N S L पे आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपको ध्यान से देखना है कि कैसे यहाँ पर अब सेटअप किया जाए। तो जैसे यहाँ पर T P N S L में क्लिक करते फिर आपको यहाँ पर आ जाना है position T P N S L यहाँ पर Bitmart एक्सचेंज के अंदर। फिर यहाँ पर ट्रिगर टाइप में आपको यहाँ पर मार्केट प्राइस, यहाँ पर भी मार्केट प्राइस, यहाँ पर आपका टेक प्रॉफिट यूएसडीटी के अंदर आप प्रॉफिट कहाँ पर एक्चुअल में बुक करना चाहते हो वो पहले दिमाग में लाओ कि अभी चल रहा है zero point zero seventy five और मुझे लग रहा है कि भाई zero point zero sixty five आ जाएगा, तो आपका प्रॉफिट बनेगा सिक्सटी फोर डॉलर। चलो ठीक है, अब यहाँ पर स्टॉप लॉस लगाएंगे, मार्केट प्राइस पे स्टॉप लॉस लगाएंगे zero point zero seventy five चल रहा है। जैसे मैंने अभी अभी बताया कि आपको पीछे पीछे स्टॉप लॉस लगाते ही जाना है कि यहाँ से ऊपर गया तो मैं निकल जाऊंगा भाई, तो zero point zero seventy six लगा देते हैं तो भी आपका प्रॉफिट है। देखो यहाँ पर स्टॉप लॉस है तो भी आपका प्रॉफिट है, आपका एंट्री क्लोज हो जाएगा। अभी चल रहा है zero point zero seventy five thirty three और आप यहाँ पर लगा देते हो लॉक कि भाई यहाँ से ऊपर जाना स्टार्ट हुआ तो मेरा एंट्री हो जाना चाहिए क्लोज, तो आपको साठ डॉलर मिल जाएगा और यहाँ से कर लेना है कंफर्म। फिलहाल इस तरीके से ट्रेड होता है, आपके दिमाग में चलना चाहिए ट्रेडिंग कि भाई किस तरीके से मैं Profit Book करूंगा। इसे आपको घबराना नहीं है, कोई भी टारगेट में ही क्यों ना दो, पीछे पीछे आपको एसएल धकाते जाना है। जैसे आप आगे जाके यही प्राइस zero point zero seventy four पे चला जाए तो आपको स्टॉप लॉस लगा देना है zero point zero seventy five के आसपास। जैसे मैं यहाँ पर चार्ट में ही बता दूं कि भाई और यहाँ पर गिरावट आया इसके अंदर तो आपको स्टॉप लॉस और आगे धकेलना है कि भाई यहाँ पर चार्ट आ गया तो आपको स्टॉप लॉस ए जोन में लगा देना है zero point zero seventy four और नीचे गए तो आपको स्टॉप लॉस नीचे नीचे धकेलते जाना है। एक टारगेट दिमाग में फिक्स ही रखना है कि यहाँ से ऊपर जाना स्टार्ट हुए मेरा Profit Book होना चाहिए। तो ये वाली बात हो जाती है यहाँ पर प्रॉफिट बुकिंग के बारे में। और लॉस कैसे बुक करें, देखो काफ़ी बार हमारा ट्रेड उल्टी दिशा में चलता है तो डायरेक्टली पैनिक नहीं होना है, उसके लिए मैं बहुत जल्द बताऊंगा आप लोगों को। अभी फिलहाल मैंने इस वीडियो के अंदर प्रॉफिट बुकिंग के बारे में बताया है। आगे यहाँ पर थोड़ा सा एनालिसिस करते हैं बिटकॉइन के बारे में। देखो आपके पास Bitmart एक्सचेंज नहीं तो लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर रहा हूँ, इसका आप यूज करके अच्छा खासा यहाँ पर इवेंट के अंदर पार्टिसिपेट कर सकते हो, जैसे कि मैं लास्ट में इवेंट भी दिखाने वाला हूँ। और देखो यहाँ पर बहुत मामूली यहाँ पर फीस कटता है, ट्रेडिंग फीस जैसे सेम एक्सचेंज के अंदर कटता है, कॉम्पिटिटिव फीस यहाँ पर कटता है, सभी एक्सचेंज की तरह यहाँ पर फीस कटता है, तो काफ़ी अच्छा है यूज़ करने में, आप भी इसका यूज़ कर सकते हो। स्टॉप लॉस वगैरह एकदम से सही से लगते हैं, प्रॉफिट वगैरह एकदम से सही से बुक होता है। तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड किया है, वहाँ से आप इसे देख सकते हो। अब यहाँ पर थोड़ा बिटकॉइन के बारे में बातें कर लेते हैं। अब देखो फ्रेंड्स, यहाँ पर बिटकॉइन के बारे में बात करेंगे तो बिटकॉइन फिलहाल चल रहा है twenty thousand five hundred and fifty three dollar. फिलहाल कल ही हमने बात किया था व्हाइट लाइन, जैसे 100 डे मूविंग एवरेज, फिलहाल ये वाला रेजिस्टेंस है वो फेस यहाँ पर बिटकॉइन कर रहा है। एग्जैक्टली यहाँ पर देखो ये वाला रेजिस्टेंस है और आप इजीली प्रॉफिट के अंदर हो। आपने कॉल लिया होगा आई थिंक 20,900, 20,800 या तो 21,000 डॉलर तक बिटकॉइन कल चल रहा था। तो आप अभी एक काम करना, अपना Profit Book करने के लिए जो स्टॉप लॉस है वो लगाते जाना, आगे आगे धकेलते जाना, क्योंकि ऊपर भी जाना चाहे बिटकॉइन, जैसे कि अभी 20,700 डॉलर पे आप स्टॉप लॉस लगा देते हो तो भी आपका प्रॉफिट होगा, क्योंकि आपने तो एंट्री लिया है 21,000 या तो 20,900 डॉलर। तो आपको स्टॉप लॉस धकेलते जाना है, धीरे धीरे स्टॉप लॉस रखना है, क्योंकि वो एक लक्ष्मण रेखा हो जाती है कि वहां से निकलना चाहे तो अपना जो है माल हमारे हाथ में आ जाए। तो आगे यहाँ पर टारगेट देखें कि मुझे लगता है कि भाई रिजेक्शन मिला, एक आध बार ऊपर ट्राई कर सकता है, थोड़ा ध्यान देना, एक आध बार ऊपर ट्राई कर सकता है और रिजेक्शन रियल में मिला तो पहले तो ये वाला टारगेट जैसे हमने कल ही आ, इसको फिक्स किया था कि ये वाला टारगेट बिटकॉइन हमें इजीली दिखा सकता है twenty thousand two hundred dollar. उसके बाद ये वाला यहाँ पर ग्रीन लाइन आपको दिख रहा है नीचे का, तकरीबन 19,500 या तो 19,000 डॉलर, क्योंकि यहाँ पर एक न्यूज़ भी अपकमिंग के अंदर है, यूएसए की न्यूज़ है। फिलहाल यूएसए की न्यूज़ है, यहाँ पर जो इंटरेस्ट रेट एफओएमसी की जो मीटिंग होगी वहां पर हाइक किया जाएगा। तो सीधी सी बात है, नेगेटिव बात हो जाती है तो एक आध कैंडल ऐसा भी हमें देखने को मिल सकता है। तो इजीली स्टॉप लॉस के साथ काम करें, बिटकॉइन नीचे जा रहा है और प्रॉफिट अच्छा खासा हमें दिखाई दे रहा है। तो देखो लर्निंग करो और अच्छा खासा अर्निंग करो। फिलहाल मेरा यही कहना है कि ये लाइन काफ़ी आपको ध्यान देना पड़ेगा कि ये लाइन के ऊपर जाना, मतलब 21,500 डॉलर से ऊपर जब बिटकॉइन जाना स्टार्ट कर दे और आपकी ट्रेड लॉस में चल रही तो भी फिर वहां पर लॉस बुक कर लेना चाहिए। 21,500 डॉलर अभी चल रहा है 20,500 डॉलर। तो ध्यान देना, कोई नया ट्रेडर नया ट्रेड लेता है और 21,500 डॉलर से ऊपर ट्रेड आ, मतलब कि ये ट्रेड होना स्टार्ट कर दे बिटकॉइन, तो मेरे हिसाब से लॉस बुक कर लेना चाहिए। फिर फिर ये वाला टारगेट मैं देख रहा हूँ कि भाई ये वाला व्हाइट लाइन के ऊपर बिटकॉइन का एक दो कैंडल पर एक कैंडल क्लोजिंग हो जाए तो सीधी सी बात है, क्योंकि अब ये रेजिस्टेंस एक ही बचा है, इसको ब्रेकआउट करे, रिटेस्ट करे और मार्केट ए जोन तक फिर जाने की कोशिश इजीली कर सकती है। बट बहुत कम पॉसिबिलिटी है ऐसे मार्केट के अंदर दो तीन कैंडल बनने के बाद सीधा रिजेक्शन हमें मिलता है और मार्केट चला जाता है नीचे। देखते वो तो आने वाला वक्त ही बताएगा। हमारा साथ ही साथ एनालिसिस चल रहा है, अभी आप नजर रखो ट्वेंटी थाउजेंड टू हंड्रेड डॉलर के आसपास। आगे यहाँ पर बात करेंगे इथेरियम के बारे में। तो यहाँ पर इथेरियम के बारे में बात करेंगे तो इथेरियम चल रहा है one thousand five hundred and forty one dollar. फिलहाल देखो इथेरियम लग रहा है कि इसको ब्रेक आउट कर दिया है, जैसे कि ये वाला जो व्हाइट लाइन है यहाँ पर क्या लग रहा है कि ब्रेक आउट किया है और आज के दिन यहाँ पर रीटेस्ट कर रहा है। तो देखो भाई फेक आउट निकल सकता है, तो एक दिन वेट कर लो, फेक आउट निकल सकता है एक दो दिन 1550 या तो 1560 डॉलर के ऊपर एक दो कैंडल रहती है, वहाँ पर स्टेबल रह सकता है, तो फिर हम लॉन्ग कर सकते हैं और टारगेट देख सकते हैं ये वाला 1725 डॉलर के आसपास। बाकी फेक आउट निकल के इथेरियम भी आपको 1501 डॉलर, 1460 डॉलर और 1400 डॉलर, मतलब वही यही जोन के अंदर वापस हम आ सकते हैं। तो थोड़ा ध्यान दो इसके अंदर, और आपको कहीं ट्रेड दिखती है तो आप ले सकते हो। बाकी अभी मुझे लगता है कि यहाँ पर थोड़ा इथेरियम के अंदर वेट करना चाहिए, क्योंकि ये वाला वाइट लाइन ही जो है अभी रेजिस्टेंस एंड सपोर्ट है, फिलहाल मैं इसके ऊपर ज़्यादा फोकस कर रहा हूँ। अब यहाँ पर आगे थोड़े इवेंट हम देख लेते ताकि उसके अंदर भी आप पार्टिसिपेट करके एक अच्छा खासा प्रॉफिट बना पाए। तो यहाँ पर इवेंट के बारे में बात करेंगे तो जो Bitmart के अंदर मुझे जो इवेंट पसंद आया, पहला इवेंट है 6600 डॉलर का गिव अवे। इसके अंदर सबसे ज़्यादा जो मुझे पसंद आया है यहाँ पर तीसरा जो एक्टिविटी, यहाँ पर ये एक्टिविटी देख लेना, छत्तीस सौ यूएसडीटी का एक्टिविटी है। यहाँ पर आप ट्रेड करते हो Future Trade 10 डॉलर से 50 डॉलर या तो उससे ज़्यादा, तो सभी को 5-5 डॉलर मिलेगा। मतलब यहाँ पर देखो रेंडमली जो लोग फर्स्ट आएंगे उसको यहाँ पर पास आउट किया जाएगा। तो फटाफट आपको करना है। उसके बाद 100 डॉलर या तो उससे ज़्यादा का आप ट्रेडिंग करते हो Future Trade, तो आपको 8-8 डॉलर मिलेगा। देखो काफ़ी अच्छी बात है कि टॉप 200 यूज़र को यहाँ पर 8-8 डॉलर मिलेगा। उसके बाद 200 डॉलर या तो उससे ज़्यादा का ट्रेडिंग करते हो, मतलब वॉल्यूम जनरेट करते हो, तो 100 लोगों को यहाँ पर 10-10 यूएसडीटी दिया जाएगा। और यहाँ पर रिवार्ड डिस्ट्रीब्यूट होगा 10 दिनों के अंदर, जैसे कि एक्टिविटी कंप्लीट होती है। देखो यहाँ पर हम डेट को देख लेते हैं कि भाई कौन कौन सी डेट तक या ये वाला जो चलने वाला है, मतलब 25/10 से लेके ग्यारह एक तक ये इवेंट है जो चलेगा। और आपको यहाँ पर देखो फॉर्म को फिलअप करना होगा, यहाँ पर एक फॉर्म है, यहाँ से ओपन होगा, आपको फिलअप करना होगा, तो यहाँ पर आपको एक जीतने का मौका मिलेगा। तो Bitmart का भी साथ ही साथ यूज़ कर लो, जैसे हम डेली टू डेली नए नए इवेंट लाते रहते हैं, तो Bitmart जिसके पास नहीं है लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर रहा हूँ। एक यहाँ पर बेहतरीन कंसेप्ट है, जैसे कि देखो Bitmart इंडिया ने यहाँ पर ये प्रोवाइड किया है 2 घंटे पहले, काफ़ी अच्छा इवेंट है। तकरीबन fifty thousand B M X token का यहाँ पर इसने प्राइस पूल रखा है। आपको करना है कि आप ट्रेडिंग करते हो Bitmart के अंदर और उसका जो आर ओ आई कार्ड आता है, जैसे आपका जो प्रॉफिट चल रहा है, तो आपको यहाँ पर इसके अंदर पार्टिसिपेट कर पाओगे और आपको रिवार्ड मिलेगा। और यहाँ पर देखो डेट क्या है, एक दस बाईस से स्टार्ट हुआ था और इकतीस दस तक चलेगा। अभी थोड़ा आपके पास टाइम है, तो आपके पास जो आर ओ आई कार्ड है, जो आपका प्रॉफिट हो रहा है, वो आपको यहाँ पर ट्वीट कर देना है। इसको यहाँ पर आपको ट्वीट कर देना है, इसको बताना है कि देखो मेरा प्रॉफिट चल रहा है, तो आपको बी एम एक्स जो टोकन है वो मिलेगा, डायरेक्टली मिलेगा। देखो काम की कितनी काम की चीज़ है कि आपको प्रॉफिट होता है, आर ओ आई कार्ड है, इसको आपको भेजना है और आपको यहाँ पर ये टोकन है वो मिलेंगे। तो इजीली आप देखो Bitmart इंडिया को फॉलो भी कर सकते हो डायरेक्टली ट्विटर के अंदर ढूंढ के, या तो मैं लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर रहा हूँ। तो देखो ये भी एक काम की चीज़ यहाँ पर हो जाती है। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आएगा और काफ़ी लोगों ने मेरे हिसाब से ट्रेडिंग करके प्रॉफिट भी कमाया होगा ये दो कॉल की मदद से। तो जिन जिन लोगों को प्रॉफिट हुआ है मुझे बिल्कुल बताएं, ताकि हमारा और ज़्यादा कॉन्फिडेंस बढ़ जाए और ज़्यादा मन करे कि हम आपको फ्यूचर कॉल प्रोवाइड करें। देखो रियल में हुआ है तभी आप बताना, तो मुझे भी काफ़ी अच्छा लगेगा। लाइक ठोक देना। और आजकल कमेंट के अंदर भी मुझे रिसेशन दिख रहा है, ज़्यादा से ज़्यादा जो स्कैमर लोग हैं, स्कैमर जो अकाउंट वाले वो वहाँ पर कमेंट डाल रहे, बाकी जेन्युअल तो कमेंट काफ़ी कम आ रहा है, क्योंकि रिसेशन है ना, तो कमेंट के अंदर भी रिसेशन है। तो भाई थोड़ा सा कमेंट भी डाल दिया करो, लाइक ठोक दिया करो। मिलते हैं नए वीडियो के साथ एक नए अपडेट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।